नमस्कार आप देख रहे हैं सुरिंदर समाचार कानपूर के अरोला थाना चेतर के एक गेस्ट हाउस में 6 साल की बच्ची को कमरे में खीच कर गेस्ट हाउस करमचारी ने दुस्करम किया है बच्ची की चीक सुन परी जनों ने आरोपी को दबो चलिया और पीटने के बाद पुलिस के हवाले कर दिया बच्ची को अरनफानन में पास के लीजी अस्पताल में भरती कराय गया है उसके बाद उरसेला रेफर कर दिया गया बच्ची के पिता के तेरीर पर अरोला थाने की पुलिस ने आरोपी को खिलाप रेफ पोक सो एक्टरेट अन्य धहराओं में दर्जगर लिया है केस मकनपुर बिल और निवासी युवक ने बताया कि 11 मार्च को उनकी बहन की साधी लच्मी गेस्ट हाउस गुलाप पुरवा से होनी थी दोपेर को पूरा परिवार गेस्ट हाउस में साधी के तैयारियों में लगा हुआ था इस दोरान गेस्ट हाउस करमचारी इलियास पुर निवासी रीपु सकसेना ने बदनियती से उनकी बेटी के कमरे में खीच लिया और दोस्करम किया बच्ची की हालत बिगड़ती को देख और छोड़ दिया बच्ची को बदहावास देख परीजरों ने पूछा तो उसने बताया कि कमरे में मौज़द यूख के साथ गंदी बात की इसके बाद परिवार के लोगों ने आरोपी गेस्ट हाउस करमी रीपु को दबोच लिया और जम कर पीटा इसके बाद अरोल पुलीस ने को सूचना देकर उनके हवाले कर दिया एसपी बिल्लोर आरोग सिंग ने बताया कि आरोपी के खिलाब अरोल ठाने में रिपूर्ट दर्ज कर अरेश्ट कर लिया है